आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ इन दिस question which of the following properties so that light is a transverse वेप, तो देखिए यहाँ पर reflection है तो reflection जो होता है वो longitudinal वेप से भी होता है and transverse वेप से भी होता है और interference है वो भी longitudinal वेप से होता है और transverse वेप से भी होता है और यह diffraction है यह भी longitudinal and transverse वेप से होता है लेकिन polarization है वो केवल transverse वेप से होता है तो यह प्रपर्टी हो जो पॉलराइजीशन वो शो करता है कि लाइट बेब जो है वो ट्रांसवर्स बेब भी है क्लासिक्स टुट्वेल से लेके नीट आयाइटी जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक तस मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट आप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स आठ चारसो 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 पर